डीसा के एक साधक थे, वो 5वीं छठी पढ़ते होंगे तब से गुरुजी उनको जानते थे, बच्चे थे वो, बड़े हो गए, हर निर्णय बापूजी से पूछ के करते थे। यहाँ तक कि उनकी शादी का निर्णय भी गुरुदेव ने ही लिया, शादी भी गुरुदेव के सम्मुख और आशीर्वाद से ही हुई। तो एक बार इसी लाइन में आए थे और गुरुदेव को प्रणाम करके अभी पूछे और बापू ने कहा जल्दी बोल, क्या बोल रहा है? तो कहा जो दुकान थी स्वामी जी को याद थी बिल्कुल, कहा हाँ क्या करना है? स्वामी जी बेचनी है। कितने में जा रही है? तो कहा जी 8 लाख। नहीं बेचनी। साईं 8 लाख, अरे नवे किणिया तू हल, तू जा, बोले जल्दी कर। बेचारा घर गया, घर वालों ने पूछा क्या कर क्या? कहा स्वामी जी ने कुछ नहीं बोला, तू चल। बैठ गए चुपचाप। फिर कुछ समय में रेट बढ़ गया, फिर आए, फिर बापूजी पूछे वरी छो आए वहीं? तो कहा साईं 10 लाख, 10 लाख मिल रहे हैं। बोले आज्ञा हल, आगे चल। साईं 2 बढ़ गए, अरे तू चल आगे। गुरुजी सुने ही नहीं उसकी बात। 8 से 10, 10 से 14, 15, इस तरह वो जितनी बार आया गुरुजी बस तू चल जल्दी कर। वो सोच रहा था आखिर क्या होगा, बापूजी कभी हाँ ही नहीं बोलते। और कुछ ऐसा घटना घटी प्रसंग कि उसको 18 लाख मिलने लगे। जब वो यहाँ फिर से लाइन में आया, बोले साईं अरणाता मिलन, 18 मिलने दे दे। वो हैरान हो गया। और जब बाहर आया तो हम सबको बता रहा था कि मैं 8-10 महीने पहले आया, अगर गुरुजी कुछ ना बोलते तो मैं 8 में ही बेच के आया होता, पर गुरुजी बोले तू चल आगे आगे बढ़। और ऐसे करके मुझे 3-4 बार चलाया और आज 18 लाख का सौदा हो रहा है। लेकिन ये प्रसंग जब उस व्यक्ति ने सुनाया तो मैंने उसको पूछा कि बापू ने तुझे ऐसे नहीं बोला कि देख मैंने तेरे 10 लाख बढ़ा दिए? कहा नहीं, बस मैंने 18 बोला। बोले ठयो कर, हाँ कर दे, ठीक है। तो गुरु की कृपा इतनी उपकारी है, स्वभाव ही उपकार का है। जो गुरुदेव ये भी नहीं बोले तू 8 में आया था ना, देख 18 हो गए, कुछ नहीं बोले, कहा पक्का कर दे। तो ये नश्वर लाभ उसको गुरु माध्यम से प्राप्त हुआ। लेकिन अगर कोई नश्वर में अटके नहीं, इसमें उलझे नहीं, तो बड़े गर्व से कह रही हूँ बापू शाश्वत में भी ऐसा ही लाभ करवाते। कोई गुरु आज्ञा माने तो सही, कोई गुरु वचनों पे चल के तो देख, तो उनके चौखट पर माथा निवा के तो देख, तो उनकी आज्ञामय वचनों में रंग के तो देख, तेरा जीवन संवर जाएगा।